दोस्तों, अभी इस video में हम 26 और इक्यानवे का LCm And HCF कैसे निकालें यह सीखेंगे। अपना prime factorization method काम में लेंगे तो बिल्कुल सिंपल आसान शब्दों में समझेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर आपको जैसे Lcm निकालना है, HCF भी निकालना है, तो इनके फैक्टर करेंगे। फैक्टर करने के लिए दोस्तों आप जानते हैं क्या करना होता है, हमें अपनी अभाज्य संख्याओं का भाग देना होता है। आपकी अभाज्य संख्याएं कौन सी, यहाँ लिख देता हूँ मैं, दो, तीन, पाँच, सात, ये एक से लेके दस तक की अभाज्य संख्याएं। आगे बात करेंगे तो ग्यारह, तेरह, सत्रह, उन्नीस, ये ग्यारह से लेके बीस तक की अभाज्य संख्याएं जो आपको हमेशा याद होनी चाहिए। सर्वप्रथम दोस्तों अपना दो का भाग देना शुरू किया, छब्बीस में कितना, तेरह बार चला गया। अब तेरह देखिए आपकी एक अभाज्य संख्या है तो तेरह में तेरह का भाग दिया, एक बार आ गया। इसी तरीके से इक्यानवे का हमने अभाज्य गुणनखंड करना है तो इसमें सात का भाग जा रहा है कितना, एक बार और तीन बार, और फिर तेरह में तेरह का भाग आपका एक बार। तो छब्बीस के हमारे अभाज्य गुणनखंड क्या आ गए देखिए, दो गुणा तेरह, और इक्यानवे का अभाज्य गुणनखंड क्या आ गया, सात गुणा तेरह। देखिए HCF का दोस्तों आप फुल फॉर्म याद करो, क्या होता है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। यानी HCF में आपको क्या करना है, ऐसा फैक्टर लेना है जो दोनों में कॉमन हो। देखिए तेरह यहाँ भी आया हुआ है, यहाँ भी आया हुआ है, ऐसा फैक्टर जो दोनों में आया हुआ हो उसको एक बार लेना है। देखिए दो केवल यही है, सात केवल यही है, तो आपका HCF आ गया तेरह। अब Lcm की बात कर लेते हैं, तो ध्यान से सुनना दोस्तों, Lcm में जो कॉमन फैक्टर आया हुआ है उसको तो लेना ही है, उसके बाद जो पीछे बचे हुए फैक्टर, यहाँ पे आपका कौन बचा हुआ है देखिए दो बचा हुआ है, यहाँ पे कौन बचा हुआ है, सात बचा हुआ है, इनको भी लेना है। ठीक है, चलिए इनका आपस में गुणा कर देते हैं, कितना आ गया आपका एक सौ बयासी। तो इस तरीके से आपका LCM And HCF हमारे पास आसानी से मिल जाता है। video कैसा लगा नीचे कमेंट कर बताएं। धन्यवाद।